Hello friends, welcome to Mohini's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं पिज़्ज़ा कप। इनको हमने अप्पे पैन में बनाया है, वो भी गेहूं के आटे से। बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आते हैं। तो ज़रूर ट्राई करें हमारी इस आसान सी रेसिपी को। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए बनाना शुरू करते हैं। तो मैं एक प्लेट में डाल रही हूँ इसमें गेहूँ का आटा। तो हमने ये 1.5 कप गेहूँ का आटा लिया है और इसी के साथ हम डाल देंगे इसमें 1 टीस्पून के करीब नमक। और अब हम इसमें डाल रहे हैं 1/4 टीस्पून ये खाने वाला सोडा, बेकिंग सोडा। और इसी के साथ हम इसमें डाल देते हैं अब आधा कप दही। और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिला देंगे और इसका हम एक सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से हम इसको गूँथ लेना है, जैसे हम आटा गूँथते हैं ना वैसे ही। तो थोड़ा थोड़ा पानी हम डालकर इसको गूँथ लेंगे। तो बहुत जल्दी ये बन जाती है रेसिपी और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। कभी भी आप इसको बनाकर खा सकते हैं। तो देखिए हमने आटा गूँथ लिया है अच्छे से। बस इसको हम 5 मिनट के लिए इसी तरीके से मसल लेते हैं, इसको चिकना कर लेते हैं। तो थोड़ा सा हम इस पर ऑयल डाल लेते हैं। तो 1 चम्मच हमने इसमें ये ऑयल डाल दिया है। इसको तो अच्छे से इस तरीके से मसल लेंगे और इसको हम करीब 10 से 12 मिनट के लिए मसलने के बाद कवर कर कर रख देंगे ताकि ये डो जो है वो अच्छे से सेट हो जाए। तो हमने इसको कवर कर कर अब हम रख देते हैं। अब इसके लिए हम टॉपिंग तैयार कर लेते हैं। तो हमने लिए है एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और हमने लिए हैं ये 2 बारीक कटे हुए टमाटर और इसमें हम डाल देते हैं ये बारीक कटी हुई प्याज। तो एक हमने प्याज ली है, आप इसमें कॉर्न भी डाल सकते हैं। और इसमें हम डाल देते हैं पिज़्ज़ा सॉस, ये मार्केट का पिज़्ज़ा सॉस है। और इसमें हम डाल देते हैं इसमें आधा चम्मच ये शेज़वान सॉस और 2 चम्मच के करीब हम इसमें डाल देंगे टोमेटो सॉस। अगर आपके पास ये पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ आप शेज़वान सॉस और टोमेटो सॉस को डाल सकते हैं। और इसमें अब हम डाल देंगे 1 टीस्पून के करीब ही मिक्स हर्ब और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे रेड चिली फ्लेक्स। 2 से 3 चम्मच हम डाल देंगे इसमें ये मोज़रेला चीज़। तो ये ग्रेट करके हमने मोज़रेला चीज़ ली है, 3 चम्मच हमने मोज़रेला चीज़ डाल दी है। इसको मिला देते हैं। और हाँ, थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल देते हैं। बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे हम इसमें, क्योंकि ये सॉस जो हमने डाले हैं ना उनमें भी नमक होता है। थोड़ा ही नमक हमें इसमें डालना है और बस सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिला देना है तरीके से।
तो करीब 12 मिनट हो गए हैं। हमारा जो आटा है वो अच्छे से सेट हो गया है। थोड़ा सा इसको हम इस तरीके से नीट कर लेते हैं। और अब नीट करने के बाद हम इसको थोड़ा सा हम ये सूखा आटा भी ले लेते हैं और इसको हम आटा को जो हमने गूँथ कर लिया है, सूखा आटा डालकर हम इसके दो पेड़े बना लेते हैं। तो दो भाग में हम इसको तोड़ लेते हैं। तो बड़े बड़े साइज़ के हमने ये पेड़े बना लेंगे। और एक पेड़ा लेकर थोड़ा सा सूखा आटा हमने लगाया है। आप चाहें तो इसमें ऑयल भी लगा सकते हैं बेलने के लिए। और इसको हम पतला बेल लेंगे। तो पतला हमें इसको बेलना है, बहुत ज़्यादा भी पतला नहीं करना। जैसे हम पराठा बनाते हैं ना, वैसे ही हमें हल्का सा थिक रखना है। इसका हमें इस तरीके से बड़ी पूड़ी ये रोटी बनाकर तैयार कर लेनी है। और हमने ये ढक्कन लिया है, किसी भी डब्बे का ढक्कन आप ले सकते हैं इस साइज़ का, जो हमारे अप्पे पैन के जो कप होते हैं उसमें आ जाए। तो इस तरीके से हम इसके छोटी छोटी रोटियां जो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इनको हम निकाल लेते तो बहुत आसानी से ये निकल जाते। तो सबको हमने निकाल लिया है। देखिए इतनी थिकनेस होनी चाहिए इसकी। अब हमने एक फोक लिया है, इस फोक से हम इस पर ऐसे छेद कर देते हैं ताकि जब हम इस रोटी को हम उस पर अप्पे पैन पर लगाएं तो ये बहुत ज़्यादा फूले ना। इस तरीके से हम सारी रोटियों में छेद कर देंगे। और हमने ये अप्पे पैन लिया है, इसको हम ग्रीस कर देते हैं। तो हम यहाँ पर इसको घी से ग्रीस कर रहे हैं। आप बटर, घी, ऑयल किसी से भी कर सकते हैं। अच्छे से हम इसको ग्रीस कर लेना है। पहले जो हमने वो छोटी छोटी रोटियां बनाकर रखी हैं ना, उनको हम इस पर रख देंगे। तो हम इसको अच्छे से पैन के तले तक फिंगर से इस तरीके से, जैसे मैं कर रही हूँ, सेट करना है ताकि अच्छे से सिक जाए। जब हमको हम सेकें तो अच्छे से हमने सारी जो ये रोटियां हैं वो रख दी हैं इस पर। और जो हमने टॉपिंग्स बनाकर रखी थी ना, वो हम इस पर इस तरीके से थोड़ी थोड़ी रख देंगे। तो हमें बहुत ऊपर तक नहीं भरना है क्योंकि हम इसमें अभी चीज़ भी डालेंगे ऊपर से थोड़ी। और इस तरीके से हम इसमें ये रख देंगे। सारी टॉपिंग्स हम इसमें डाल देंगे सारे कप्स में। अब हम डाल देते हैं इसमें ये मोज़रेला चीज़। तो सारे कप्स में हम इसी तरीके से थोड़ी थोड़ी मोज़रेला चीज़ डाल देंगे। इस तरीके से हमें भर देना है। तो है ना कितना आसान इसको बनाना।
और ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आती है, बहुत ही क्विक रेसिपी है। तो हमने इनको सब में भर दिया है मोज़रेला चीज़ को। ये थोड़े से मैंने लिए मिक्स हर्ब, थोड़े से इनको भी हम इस पे स्प्रिंकल कर देते हैं इस तरीके से थोड़ा थोड़ा, और थोड़े से हम इस पे चिली फ्लेक्स भी डाल देते हैं तरीके से। तो हमने इसको भी इस पे डाल दिया है। अब मैंने गैस जला दी है, उस पर हम ये पैन रख देते हैं, अप्पे पैन, और इसको कवर कर कर हम लो फ्लेम पे करीब 5 मिनट के लिए ऐसे ही कुक कर लेंगे, ताकि जो चीज़ है वो भी ऊपर से अच्छे से मेल्ट हो जाए और दोनों तरफ से ये अच्छे से पक जाए। तो देख सकते हैं आप, चीज़ जो है हमारी वो अच्छे से मेल्ट हो गई है और ये अच्छे से साइड से दिख रहे हैं हमें, ब्राउन हो गए हैं। तो बस इसको हम निकाल लेते हैं एक सर्व करने के लिए एक प्लेट में। तो हमारी ये पिज़्ज़ा कप बनकर तैयार है। तो ज़रूर ट्राई करें हमारी इस आसान सी रेसिपी को, आपको बहुत ही पसंद आएगी। और अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। देखिए कितने अच्छे से ये दोनों तरफ से अच्छे से ये बेक हुए हैं, सिक गए हैं। है ना कितना आसान इनको बनाना। तो मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।